तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Keyboard के अंदर एक नया अपडेट आया और कुछ नए फीचर्स को वहाँ पर जोड़ दिया गया। दोस्तों ये क्या नए फीचर्स क्या हैं और कहाँ ये मिलेंगे, तो कैसे इसको यूज़ करेंगे, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको नए अपडेट्स के बारे में बताने वाला हूँ Samsung Keyboard के। तो उसके लिए आपको जाना होगा अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पर जाना है माय अपडेट्स में। माय अपडेट्स में जाएंगे तो वहाँ पर आपको दिख जाएगा कि आपके पास एक अपडेट पेंडिंग पड़ा है जो कि है Samsung Keyboard का। ये कल की डेट में ये अपडेट आया था Samsung Keyboard. यहाँ पर आपको क्लियरिफाई नहीं किया गया है कि क्या नया चेंजेस है और क्या नए नए फीचर्स को ऐड किया गया है। तो आपको कर लेना है नॉर्मली इसको अपडेट। अपडेट करने के बाद मैं आपको आपको बताऊंगा क्या नए फीचर इसमें ऐड हुए हैं, जो कि मुझे लगता है, क्योंकि इन्होंने डिस्क्राइब तो नहीं करा है इसमें क्या नए फीचर्स हैं, बट जो मुझे लगता है कि इसमें ये नए नए फीचर्स ऐड हुए तो आपको वो मैं बताऊँगा दोस्तों। उसको होने देते हैं डाउनलोड। दोस्तों यहाँ पर मैं व्हाट्सअप पे आ चुका हूँ। व्हाट्सअप पे आने के बाद मैंने यहाँ पर अपना खोल लिया Samsung Keyboard. तो यहाँ पर सबसे पहले जो मुझे चेंजेस लगा है उसके लिए आपको ले चलता हूँ यहाँ पर इसके Samsung Keyboard की सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर मोर टाइपिंग ऑप्शन पे। यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक नया ऑप्शन मिल रहा है मल्टी लैंग्वेज टैग प्रीडक्शंस। ये पहले नहीं आता था, ये मुझे लग रहा है कि अभी अभी आया है। यहाँ पर जो जो ऐप्स या जो जो लैंग्वेज को आपने ऐड कर रखा है वहाँ पर आपको प्रीडक्शन में उसके सजेशन मिल जाएंगे उस लैंग्वेज के रिलेटेड। तो सबसे पहला चेंजेस जो मुझे लगा है कि ये नया फीचर यहाँ पर ऐड किया गया है। उसके बाद दोस्तों जो दूसरा बताने वाला हूँ वो है ये वाला जो लैंग्वेज का यूज़ कैसे करेंगे। जब भी अगर आपने कोई दूसरी लैंग्वेज यूज़ करके रखी होगी तो आप कुछ भी लिखेंगे अगर उस लैंग्वेज से मिलता जुलता तो आपको वहाँ पर सजेशन में मिल जाएगा। उसके बाद जो दूसरा जो बताने वाला हूँ वो है, आप देख रहे होंगे जैसे कि मैंने यहाँ पर Sunny लिखा तो उससे रिलेटेड ऑटोमेटिक वहाँ पर आपको स्टिकर्स मिल जाएंगे। ऊपर आपको दिख रहे होंगे ऑटोमेटिक स्टिकर पे सजेशन में जाएंगे। आपको किसी को भेजना हो तो आप सिंपली वहाँ पर क्लिक करके उसको डायरेक्ट यहाँ पर भेज सकते हैं। तो ये सब ये मुझे यहाँ पर लगा है कि ये नया चेंजेस आया है। यहाँ पर आपको जैसे कि like आपने कुछ भी लिखेंगे तो उससे रिलेटेड वो ऑटोमेटिक वहाँ पर देख लेगा, उससे रिलेटेड आपको खुद ही बता देगा। like मैंने यहाँ पर मॉर्निंग लिखा तो उससे रिलेटेड उसने खुद ही यहाँ पर सर्च मार ली स्टिकर्स और आप वहाँ पर उसको ईजिली वहाँ पर सेंड कर सकते हैं किसी को भी। तो ये सेकंड चेंजेस मुझे यहाँ पर ये लगा, या सेकंड फीचर जो लगा मुझे ये। उसके बाद जो थर्ड बताने वाला हूँ वो है यहाँ पर अब आपको Samsung पासवर्ड का पूरा एक्सेस मिल रहा है इस कीबोर्ड के अंदर। आप अपने Samsung पासवर्ड में जो भी आपने यहाँ पर रखा हो, अपने नोट्स या अपने Samsung के पासवर्ड में कोई यूज़र आईडी या पासवर्ड आप डायरेक्टली कहीं भी किसी को शेयर करना चाहते हैं या फिर कहीं भी डायरेक्ट लॉगिन करना चाहते हैं तो सिंपली आप Samsung Keyboard से ही कर सकते हैं। आपको उस दूसरी ऐप में जाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो उसके लिए कैसे क्या करेंगे, यहाँ जाना है आपको थ्री डॉट में। यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे Samsung पास का एक अलग से नोटिफिकेशन दिख रहा होगा, आपको उस पर क्लिक करना है।
उस पर क्लिक करने के बाद आपका जो भी आपका फिंगर पैटर्न या जो भी लगा के रखा हो आपको मिल जाएगा। लाइक मैंने यहाँ पर नोट्स डाल के रखा है SA tech I am I YouTuber. यहाँ मैंने कोई कार्ड डाल के रखा हो तो कार्ड की डिटेल आ जाएगी। यहाँ मैंने कोई एड्रेस फीड करके रखा हो तो एड्रेस फीड आ जाएगी। यहाँ मैंने जो भी आई पासवर्ड सेव करके रखे हैं तो आप देखेंगे सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। आपको सिंपली करना क्या होगा, सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे तो वो यहाँ पर ऑटोमेटिक आपको पेज शो करना है, यहाँ पर पेस्ट करना है, आप इजीली उसका यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये सबसे अच्छी चीज़ दी गई कि आप इजीली एक्सेस करके सिंपली आपको कुछ भी करना हो, लाइक मैंने यहाँ पर नोट्स डाल के रखा है तो मैं डायरेक्ट यहाँ पर इसको इंसर्ट कर सकता हूँ। तो ये मुझे लगा यहाँ पर थर्ड चेंजेस, या बोल सकते हैं यही मुझे तीन चेंजेस लगे Samsung Keyboard में अपडेट होने के बाद। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई। हो सकता है कि इसमें से एक आध जो फीचर ये पहले आ गया हो तो आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना, क्योंकि इस बार उन्होंने डिस्क्लोज़ नहीं करा कि क्या नए चेंजेस आए। ये मैंने ऑब्जर्व करा है कि ये नए नए चेंजेस आए। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं। और हो सके तो आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।